जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। haryana police constable का अगर आप सभी फॉर्म भर दिए हैं तो इस वीडियो को पूरा देख लेना। आज हम आपको इस वीडियो में यहाँ बताएंगे haryana police constable का Selection Process क्या रहने वाला है, physical में क्या क्या होगा, सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे और सारी चीज़ें मैं आप सभी को विस्तार से बताऊंगा। ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। देखिए, physical के बारे में यहाँ पे विस्तार से बताया गया है, जिसकी मैं आप सबको अच्छे से अपने भाषा में आपको समझाना चाहता हूँ। ठीक है, अगर आप मेल हैं तो आपकी यहाँ पे रनिंग होने वाली है 2.5 किलोमीटर, यानी बात करें 2.5 किलोमीटर आप सभी की यहाँ पे रनिंग होगी, जो कि 12 मिनट के अंदर आपको क्वालिफाई करना होगा मेल को। अगर आप फीमेल हैं तो आपकी यहाँ पे 1 किलोमीटर रनिंग होगा, जो कि 6 मिनट के अंदर आपको क्वालिफाई करना होगा। अगर आप एक सर्विसमैन हैं तो आपकी यहाँ पे 1 किलोमीटर रनिंग होगा, जो कि 5 मिनट के अंदर आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। ये आपकी यहाँ पे रनिंग क्राइटेरिया है, आपको ये क्वालिफाई करना ही करना पड़ेगा। ठीक है, उसी प्रकार से यहाँ पर अगर आप एनसीसी कर रखे हो तो आपको यहाँ पे एनसीसी का भी बेनिफिट आपको दिया जाएगा, आपको स्टार नंबर यहाँ पे मिलने वाले हैं। ठीक है, हम बात कर लेते हैं हाइट को लेकर। तो मेरी बात आप सभी बहुत ही ध्यान सुनिएगा। आपकी हाइट यहाँ पर 170 सेंटीमीटर होनी ही होनी चाहिए। ध्यान दीजिएगा, 170 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए, तभी आप इस भर्ती में क्वालिफाई हो जाओगे। ठीक है, और बात कर लें यहाँ पर चेस्ट की, तो आपका यहाँ पे 80 सेंटीमीटर बिना फुलाए चेस्ट यहाँ पर आपका होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 80 सेंटीमीटर आपका चेस्ट यहाँ पे होना चाहिए और फुलाने के बाद 5 सेंटीमीटर चेस्ट आपका यहाँ पे फूलना चाहिए, तो आप सभी इस भर्ती के लिए एलिजिबल रहेंगे। और मैं आप सभी को जानकारी के लिए बता दूं कि इस भर्ती के लिए कौन-कौन बच्चा फॉर्म को भर सकता है। तो देखिए, मेरी बात आप सभी बहुत ध्यान सुनिएगा। अगर आप सिंपली 12वीं पास हैं तो आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, और इस फॉर्म की अगर हम बात करें तो, तो यहाँ पर 20 फरवरी से ऑलरेडी फॉर्म स्टार्ट हो चुका है और 21 मार्च 2024 तक फॉर्म भरा जाएगा। आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, लेकिन अगर आप अदर स्टेट से आते हैं, आप सबका लगभग सवाल हमेशा रहता है कि मैं यहाँ पे हरियाणा से नहीं हूँ, मैं यहाँ पे दिल्ली से हूँ या फिर, अ, यूपी से हूँ, बिहार से हूँ, महाराष्ट्र से हूँ, अदर स्टेट, एनी स्टेट, आप राजस्थान से हैं, कहीं से भी अगर आप सभी हैं, अगर आप हरियाणा पुलिस के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो अभी तक क्या था आपको बता दें, अभी तक क्या था कि यहाँ पर सारे बच्चे फॉर्म को भर सकते थे। यानी बात करें आप सभी किसी भी स्टेट से आते थे तो आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म को भर सकते थे, ऐसा होता आ रहा था। लेकिन इस बार 2024 में जो भर्ती आई है, इस भर्ती में काफ़ी कुछ बदलाव कर दिया गया है अब की बार। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको बता दें, अगर आप सभी haryana police constable तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए मार्केट में बेस्ट बुक आ चुका है, जो कि चक्षु पब्लिकेशन का है। इस बुक से आप सभी अपनी तैयारी आप haryana police constable की कर सकते हैं। आप सभी को इस बुक में 3 सॉल्व पेपर दिया जाएगा, 100% आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग इस बुक को तैयार किया गया है और 2500 प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न आपको इस बुक में मिल जाएगा और 25 प्रैक्टिस सेट अलग से आप सबको इस बुक में दिया जाएगा। बाकी सामान्य अध्ययन, सामान्य विज्ञान, समय समय का सामान्य तर्कशक्ति, सामान्य मानसिक संयोगता, उसके बाद यहाँ पर बात करें मानसिक योग्यता हो गया, संख्यात्मक क्षमता हो गया, कृषि हो गया, पशुपालन हो गया, कंप्यूटर ज्ञान हो गया, हरियाणा सामान्य ज्ञान, सारी चीज़ें आप सबको विस्तार से बुक में समझाई गई है। और ये बुक आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहने वाली है haryana police constable के लिए। अगर आप इस बुक को परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से परचेस कर सकते हैं या फिर आप सभी इसे अपने मार्केट से भी ऑफलाइन माध्यम से परचेस कर सकते हैं।
बात कर रहे थे हम यहाँ पर कि आखिर किस बच्चे की, मतलब क्या हर कोई बच्चा इस भर्ती के लिए फॉर्म भर सकता है? तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं भर सकता। क्योंकि यहाँ पे बात क्या है कि आप सभी भर भी सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इसमें रीजन क्या है ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे बोला गया है क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास होना जरूरी है, ठीक है। अगर आप बारहवीं पास है फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं बोला गया है कि अदर स्टेट वाले फॉर्म नहीं भर सकते। लेकिन हाँ, ये बोला गया है कि हरियाणा में जिस प्रकार से सीटेट लागू है, ध्यान दीजिएगा, सीईटी लागू है। क्या लागू है? सीईटी। हरियाणा में सीईटी लागू है। अगर आप सीईटी का एग्जाम दे चुके हैं ट्वेल्थ लेवल का, ठीक है, तो आप सभी हरियाणा पुलिस के लिए फॉर्म भर सकते हैं। ये चीज़ें यहाँ पे बोली गई हैं। अगर आपने सीईटी दे रखा है हरियाणा में तो आप सभी इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं, अन्यथा नहीं भर सकते। ये चीज़ें थी। और पिछली बार क्या हुआ था, जो भर्ती आई थी हरियाणा पुलिस की, उसमें हुआ क्या था, सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ पास बच्चे फॉर्म भर सकते थे, ठीक है। अदर स्टेट से बच्चे भी फॉर्म इसलिए भरते थे क्योंकि वो ट्वेल्थ पास थे। लेकिन अब की बार भी ये बोला गया है कि ट्वेल्थ तो पास होना ही होना चाहिए। साथ में अगर आपने टी सीईटी का एग्जाम क्वालिफाई किया है, बात करें सीईटी मतलब सीईटी अगर आपने एग्जाम क्वालिफाई किया है, मतलब एग्जाम दिया है, और वो सीईटी जो ट्वेल्थ बेस का सीईटी, क्योंकि सीईटी तीन प्रकार का होता है। बात करें, एक सीईटी होता है जो कि टेंथ बेस पर होता है, ठीक है, एक सीईटी होता है जो कि ट्वेल्थ बेस पर होता है, और एक सीईटी होता है जो कि ग्रेजुएशन बेस पर होता है, ठीक है। आप अगर टेंथ वाला किए हो तो कोई बात नहीं है, ठीक है। अगर आप ट्वेल्थ वाला किए हो तो आपको टेंथ करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने ट्वेल्थ के बेस का सीईटी किया है तो आपको टेंथ की करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप ग्रेजुएशन बेस का यहाँ पे सीईटी एग्जाम दिए हो तो आपको ट्वेल्थ का भी करने की जरूरत नहीं है। अगर आप ग्रेजुएशन सीईटी देते हो तो इसलिए आप सबके एक काम करना, ट्वेल्थ और टेंथ में भी आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। ऐसी यहाँ पे मान्यता होती है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि आपके पास अगर सीईटी है तभी आप हरियाणा पुलिस के लिए फॉर्म को भर सकते हैं। फिलहाल सीईटी जिस स्टेट के लिए लागू होता है वो स्टेट के बच्चे काफ़ी जागरूक होते हैं। जैसे मान लेते हैं हरियाणा पुलिस, तो हरियाणा के जो बच्चे हैं वो काफ़ी जागरूक थे सीईटी को लेकर और वो सीईटी कर भी चुके थे, ठीक है, इसलिए वो यहाँ पर फॉर्म भरेंगे। बाकी अदर स्टेट बच्चों को सीईटी के बारे में पता नहीं था, इसलिए सीईटी नहीं की है हरियाणा सीईटी, ठीक है, तो इसलिए वो फॉर्म नहीं भर सकते, यही मेन कारण है, ठीक है। अब की बार इसलिए अदर स्टेट के बच्चे फॉर्म नहीं डाल पा रहे हैं। लेकिन आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना, जो भी बच्चा हरियाणा पुलिस के लिए फॉर्म भर रहा है उसके लिए बहुत ही गोल्डन चांस है अब की बार हरियाणा पुलिस में सिलेक्शन लेने का, क्योंकि यहाँ पे छः हज़ार वैकेंसी निकल के आ चुकी है, ठीक है। इसके लिए आवेदन शुरू हो चुके हैं, आवेदन आप सभी यहाँ पर कर दीजिएगा। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस चैनल के माध्यम से मैं आप सभी को सारी जानकारी भर्ती जुड़ी हमेशा देता हूँ, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई अपडेट से, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।